नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Indiaislive और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Shakuntala Devi के बारे में, जिनको विश्व स्तर पर मानव कंप्यूटर के नाम से जाना जाता था और उनके जैसा गणित गणितज्ञ गणित में मैथ्स में आज तक कोई भी इंसान नहीं हो पाया जिन्होंने कंप्यूटर को मात दिया हो, उस समय के कंप्यूटर को मात दिया था। तो हम बात करेंगे Shakuntala Devi के पूरे जीवन के बारे में, कैसा इनका जीवन रहा, क्योंकि अभी आप लोगों को पता होगा कि Vidya Balan का एक फिल्म आ रहा है Shakuntala Devi के नाम से, जिन्होंने बहुत ही अच्छा एक्टिंग किया उस फिल्म में। तो उस फिल्म को आप लोग जरूर देखिएगा। उससे पहले मैं उनकी कहानी को बता देता हूँ कि Shakuntala Devi की जो कहानी थी वो क्या थी। तो चलिए शुरू करते हैं और ध्यान से इस कहानी को आप लोग सुनिएगा। तो सबसे पहले उनके जन्म से हम स्टार्ट करते हैं। तो खास बात यहाँ पे यह है कि इनका जन्म भी कर्नाटका में हुआ था, बेंगलोर में, कर्नाटका के बेंगलोर में 4 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में, और इनका देहांत भी यहीं पे हुआ था, बेंगलोर कर्नाटका, 21 अप्रैल 2013 को इनका देहांत हुआ था। और इनका जो कार्य क्षेत्र था, विश्व स्तर पर मानव कंप्यूटर के नाम से विख्यात प्रसिद्ध गणितज्ञ, इनके जैसा गणितज्ञ आज तक देखने को नहीं मिला। इन्होंने कंप्यूटर तक को मात दे दिया था, उस समय के सबसे फास्ट, अपने जमाने के सबसे फास्ट सुपर कंप्यूटर को उन्होंने मात दे दिया था। मानव कंप्यूटर के नाम से विख्यात गणितज्ञ एवं ज्योतिष Shakuntala Devi को संख्यात्मक, संख्यात्मक कैल-, कैलकुलेशन में गजब की फुर्ती हासिल थी। बहुत तेजी से ये कैलकुलेशन करती थी और काफ़ी आसानी से कर लेती थी, किसी भी कैलकुलेशन को काफ़ी आसानी से सॉल्व कर लेती थी, इसलिए इनको मानव कंप्यूटर कहा जाता था, Human Computer कहा जाता था। इन्होंने अपने समय के सबसे तेज माने जाने वाले कंप्यूटर को गणना में मात दी थी। Shakuntala Devi भारत की एक महान शख्सियत, बहुत जिंदा दिल इंसान थी, बहुत ही अपने लाइफ को एंजॉय करती थी, बहुत अच्छे से अपने लाइफ को जीती थी। उसके बाद अगर हम देखें इनके लाइफ के बारे में और भी कुछ पॉइंट को हम देखते हैं। वर्ष 1980-1990 के दशक में भारत के गांव और शहर में यदि कोई बच्चा गणित में होशियार हो जाता था तो उनको Shakuntala Devi के नाम से बोला जाता था। Shakuntala Devi वो बन जाता, बन जाती थी। ठीक है, Shakuntala Devi पूरे भारत में उस समय बहुत ज़्यादा फेमस है, नाम पहचान हो चुका था। वे बचपन से ही अद्भुत प्रतिभा की धनी एवं मानसिक गणितज्ञ थी। वे सभी गणित मैथ्स के समस्याओं का उत्तर देने में सक्षम थी और अपने मैथ्स की शक्ति से लोगों को इस विषय में रुचि पैदा करने के लिए प्रेरित करती रहती थी। और बाकी लोग को भी वो बोलती थी कि मैथ्स बहुत आसान है और मैथ्स के लिए प्रोत्साहित करती थी। एक कुशल मैथमेटिशियन होने के साथ ही वो ज्योतिष शास्त्र की भी जानकार थी। अंक गणित के बारे में बहुत ही अच्छा उनको जानकारी था और लेखक भी थी, साथ में वो लेखक भी थी। इनके साथ इनके कार्यों ने लाखों लोगों को जागरूक किया मैथ्स के प्रति और उसके समझदारी के प्रति। इसके द्वारा किए गए, इनके द्वारा किए गए कुछ बहुत ही अच्छे कार्यों को उनकी पुस्तक है, उनकी एक पुस्तक थी fingering the joy of numbers astrology for you perfect Perfect murder, the world of homosexual में भी देखा जा सकता था। ये सब इनकी किताब थी, पुस्तकें थी। बहुत अच्छे अच्छे किताब है, अगर आपको टाइम मिलेगा तो इनको जरूर आप रीड आउट कीजिएगा। इसके बाद अगर हम देखें इनके बाकी के जीवन के बारे में, प्रारंभिक जीवन के बारे में अगर हम बात करें तो मानसिक गणनाएं पलक झपकाते ही ले कर लेने में माहिर Shakuntala Devi का जन्म 4 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस को को मैंने बता दिया था कहाँ हुआ था, कर्नाटका बेंगलोर में हुआ था और रूढ़िवादी कन्नड़ ब्राह्मण फैमिली में हुआ था इनका जन्म। Shakuntala Devi आज भी एक बहुत ही अच्छा नाम सुनने में लगता है। Shakuntala Devi एक गरीब परिवार में जन्मी थी, जिसके कारण वह औपचारिक शिक्षा भी ग्रहण नहीं कर पाई थी। युवा अवस्था में उनके पिता ने मंदिर का पुजारी बनने से इनकार कर दिया था। वे मदारी जैसे खेल दिखाने वाली तनी हुई रस्सी पर चलकर लोगों का मनोरंजन करते थे उनके फादर। इसका रिजल्ट क्या हुआ, ये सर्कस में एक कलाकार के रूप में कार्य करने लगे थे। जब Shakuntala Devi मात्र तीन वर्ष की थी तब ताश खेलते हुए उन्होंने कई बार अपने पिता को हराया था। मात्र तीन वर्षों में सोचिए, पिता को जब अपनी बेटी की इस क्षमता के बारे में पता चला तो उन्होंने सर्कस छोड़ Shakuntala Devi पर सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित करना शुरू कर दिया और इनकी क्षमता को पहले स्थानीय स्तर पर प्रदर्शित किया। अपने पिता के माध्यम से रोड शो करने वाली Shakuntala Devi ने अभी भी दुनिया में पहचान नहीं मिली थी, लेकिन जब 15 वर्ष की हुई तो राष्ट्रीय मीडिया सहित अंतर्राष्ट्रीय मीडिया ने उन्हें नई पहचान देना शुरू कर दिया था। Shakuntala Devi उस समय पहली बार खबरों में और सुर्खियों में आई जब बीबीसी रेडियो, आप लोगों को पता है बीबीसी रेडियो बहुत पुराना है, रेडियो के एक कार्यक्रम के दौरान इनसे अंक गणित का एक जटिल सवाल पूछा गया और उनका उन्होंने तुरंत जवाब दे दिया। इस घटना का सबसे मजेदार पक्ष था कि Shakuntala Devi ने जो जो जवाब दिया वह सही था, जबकि रेडियो का जवाब जो था वो गलत हो गया था। व्यक्तिगत जीवन के बारे में इनके जानते हैं, पर्सनल लाइफ के बारे में हम जान लेते हैं। Shakuntala Devi की जो शादी हुआ था, विवाह हुआ था वर्ष 1960 में कोलकाता के एक बंगाली आईएएस अधिकारी परितोष बनर्जी के साथ हुआ था। इनका विवाह संबंध बहुत दिनों तक नहीं चल सका और किसी कारणवश 79 में 19 साल के बाद मैं अपने पति से अलग हो गई। वर्ष वर्ष 1980 में अपनी बेटी के साथ पुनः बेंगलोर लौट आई। यहाँ वे सेलिब्रिटी और राजनीतिज्ञों को ज्योतिष से परामर्श देने लगी। अपने जिंदगी के अंतिम दिनों में ये बहुत कमजोर हो गई, अतः वर्ष 2013 में इनकी मृत्यु हो गई। अब देखिए आगे इनके और कुछ विशेष पहलू के बारे में हम जानते हैं। मानव कंप्यूटर के रूप में इनकी पहचान और प्रसिद्ध प्रसिद्धि कैसे हुई इसके बारे में हम जानते हैं। Shakuntala Devi ने संसार के 50 से अधिक देशों की यात्रा की, बहुत से शैक्षणिक संस्थाओं, थिएटर्स और यहाँ तक कि टेलीविजन पर भी गणितीय क्षमता का प्रदर्शन किया। 27 सितंबर 1973 को विश्व भर में प्रसारित होने वाले रेडियो चैनल बीबीसी द्वारा आयोजन आयोजन एक programme national nation wide nation wide ध्यान दीजिएगा, नेशन वाइड में उस समय के चर्चित बॉब वेलिंग से द्वारा गणित से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए जो कि बहुत ही ज्यादा मुश्किल थे और उनका सही उत्तर देना लगभग असंभव था। इसकी इनकी प्रतिभा इनकी प्रतिभा से उन सभी प्रश्नों का संख्या जो था, मतलब उत्तर जो था, प्रशंसकों की संख्या भारत सहित विश्व भर में क्रमशः बढ़ती गई। मतलब इन्होंने उन सभी सवाल का जवाब बहुत ही आसानी से दिया और इनसे क्या हुआ, इनका जो इनका जो पॉपुलैरिटी था, मतलब इनकी जो पहचान थी, वो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज होते गया। उसके बाद देखते हैं, इनकी कम उम्र में ही गणित के क्षेत्र में ऐसी अद्भुत क्षमता को देखने देखने को उस समय संसार में कहीं और देखने को नहीं मिलती थी। विश्व में अपनी गणित कौशल की धूम मचाने के बाद देश भर में पूर्ण रूप से प्रसिद्ध हो गई। इसके बाद इंपीरियल कॉलेज लंदन में उन्होंने 18 जून 1980 को गणित के एक कठिन प्रश्न का सही उत्तर कुछ सेकंड में देकर वहाँ वहाँ उपस्थित दर्शकों को आश्चर्यचकित कर दिया था। सोचिए कितना नॉलेज था इनको मैथ्स में। 16 वर्ष की अवस्था में इनको बहुत ही प्रसिद्ध प्रसिद्धि तब मिली जब इन्होंने 13 अंकों की संख्या का गुणनफल 28 सेकंड में निकालकर उस समय के संसार के सबसे तेज सुपर सबसे तेज सुपर कंप्यूटर को 10 सेकंड में 10 सेकंड के अंतर से हरा दिया। मतलब जो कंप्यूटर ने आंसर दिया और जो इन्होंने आंसर दिया, कंप्यूटर से भी 10 सेकंड पहले इन्होंने आंसर दे दिया था। और ध्यान दीजिएगा, 13 अंकों की संख्या का गुणनफल करना वो भी 28 सेकंड में बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। उस संख्या उस समय इनकी इस अद्भुत क्षमता को देखकर हर कोई समय-समय पर परखना चाहता था। आ, वर्ष 1977 में Shakuntala Devi Shakuntala Devi को अमेरिका जाने का मौका मिला। यहाँ डॉलास डॉलास की एक यूनिवर्सिटी, डॉलास एक जगह है जहाँ पे एक यूनिवर्सिटी में इनका मुकाबला आधुनिक तकनीक की लेंस से एक कंप्यूटर यूनिवैक से हुआ। इससे मुकाबले में Shakuntala Devi की मानसिक गणना से 201 अंकों की एक संख्या का तेईसवां मूल निकालना था। सोचिए 201 अंकों की एक संख्या था, उसका तेईसवां मूल निकालना था। जैसे स्क्वायर रूट होता है, क्यूब रूट होता है, स्क्वायर रूट में क्या होता है, आप दो संख्याओं का पेयर बनाते हैं, क्यूब रूट में तीन संख्या का पेयर बनाते हैं। और यहाँ पे सोचिए सोचिए 201 अंकों की संख्या है जिसका तेईसवां मूल निकालना है, जो कि बहुत ज्यादा मुश्किल होता है।
ठीक है 201 अंकों की संख्या, सोच सकते हैं कितना लंबा संख्या होगा, एक पेज में आएगा ही नहीं। यह सवाल हल करने में उन्होंने 50 सेकंड लगे, जबकि उस कंप्यूटर जिसका नाम था यूनिवैक ने इस काम को बासठ सेकंड में किया। मतलब 12 सेकंड पहले, कंप्यूटर से भी 12 सेकंड पहले इन्होंने इस काम को कर दिया। इस घटना के तुरंत बाद दुनिया भर में Shakuntala Devi का नाम जो मानव कंप्यूटर के नाम से प्रख्यात हो गया, ह्यूमन कंप्यूटर इनको बोलने लगा, बोला जाने लगा इस घटना के बाद। पुरस्कार एवं सम्मान, इनको उपलब्धियां क्या-क्या मिली? Shakuntala Devi को फिलिस, फिलिस्तीन से विश्वविद्यालय ने वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में वर्ष की विशेष महिला की उपाधि दी और गोल्ड मेडल से सम्मानित किया। वर्ष 1988 में इन्हें वाशिंगटन डीसी में रामानुज, जो कि मैथ्स में प्राइज दिया जाता है, मैथ्स के लिए प्राइज दिया जाता है, मैथमेटिकल जीनियस अवार्ड से सम्मानित किया गया। इनकी प्रतिभा को देखते हुए इनका नाम वंश वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में Guinness book of world record में भी शामिल किया गया। मृत्यु के एक माह पूर्व 2013 में इन्होंने मुंबई में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। इनके चौरासीवें एटी फोर्थ जन्मदिन पर 4 नवंबर 2013 को गूगल ने इन्हें सम्मान स्वरूप इन्हें गूगल डूडल से समर्पित किया था। आपने देखा भी होगा, ध्यान दिया होगा तो आपने देखा होगा। अब इनके निधन के बारे में हम बात करते हैं। Shakuntala Devi की लंबी बीमारी के बाद हृदय की गति, हार्ट अटैक के रुक जाने के कारण, गुर्दे की समस्या के कारण 21 अप्रैल 2013 को बेंगलोर में तिरासी वर्ष की अवस्था में निधन हो गया। ठीक है, लगभग तिरासी वर्षों की अवस्था में इनका निधन हो गया और इन्होंने मरने से पहले भारत को एक नई पहचान दे दी और मैथ्स को नई पहचान दे दी। इनको ह्यूमन कंप्यूटर तक बोला जाता है। तो ये कहानी बहुत ही अच्छा था, तो इसलिए मैंने सोचा कि इस कहानी को आपके सामने रखूं, क्योंकि काफ़ी बच्चे सोचते हैं कि मैथ्स बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मैथ्स मुश्किल नहीं है, जब मैथ्स को आप समझेंगे तो मैथ्स बिल्कुल आसान हो जाएगा। और काफ़ी बच्चे होते हैं कि मैथ्स को मुश्किल इसलिए समझते हैं कि उनके जो आसपास के लोग होते हैं वो मैथ्स को लेके मजाक बनाते हैं, ऐसा बनाते हैं कि मैथ्स एक हवा जैसा बना देते हैं, जिससे बच्चों को लगता है कि मैथ्स सच में बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बट ऐसा नहीं होता है। आप किसी भी सब्जेक्ट को अगर बिना टेंशन के समझेंगे, प्यार से समझेंगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। और कोई भी सब्जेक्ट मुश्किल नहीं होता, आप कभी भी किसी भी सब्जेक्ट को समझ सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, किसी का भी कोई प्रॉब्लम होगा, किसी टॉपिक पर आप लोग को वीडियो चाहिए होगा तो मुझे कमेंट करके पूछिएगा। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.